Hi everyone, welcome back to Mamma Mia Vlogs. मैं हूँ स्वाति और आज जो वीडियो मैं लेकर आई हूँ, टाइटल से आपको आइडिया तो लगे क्या होगा। साड़ी रीयूज आइडिया लेकर आई हूँ आपके लिए, लेकिन ये रीयूज आइडिया तो है आपके लिए, लेकिन एक स्पेशल रीयूज आइडिया है मेरे लिए, क्योंकि इसके साथ ना मेरी कुछ मेमोरीज, मेरी मेमोरीज नहीं है, ये मेरे लिए बहुत स्पेशल है, क्योंकि जब आपको आपकी मदर से या मदर इन लॉ से उनकी शादी के टाइम की कोई आइटम एज अ गिफ्ट मिलती है तो वो आपके लिए बहुत स्पेशल हो जाती है। आज जो रीयूज़ आइडिया है उसके अंदर मैंने मेरी मम्मी की शादी के टाइम की एक साड़ी का रीयूज़ किया। मुझे दी तो उन्होंने थी पहनने के लिए, बट इसके अंदर क्योंकि ये इतनी पुरानी हो चुकी थी और इसके अंदर काफ़ी सारे दाग आ चुके थे, तो जो फ्रंट में आते थे मैं उसे पहन ही नहीं सकती थी, तो मेरे को उसका रीयूज़ करना पड़ा। मुझे लगा कि रीयूज़ कर लेती हूँ ताकि मैं इसे यूज़ तो कर सकूँ एटलीस्ट। सो, इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो स्टार्ट करूँ, जल्दी से आप हमारे इन दोनों इंस्टाग्राम हैंडल्स को अगर अब तक फॉलो नहीं किया तो जल्दी से फॉलो कर लीजिए। तो ये भी आपको बता दूँ कि हर पहले और तीसरे संडे मैं आपके लिए talk and shop with Mamma Mia, जो कि हमारी लाइव शॉपिंग सीरीज़ आपके लिए लेकर आती रहती हूँ। अब तक अगर आपने हमें ज्वाइन नहीं किया या आपको नहीं पता तो मैं आपको बता दूं कि हर लाइव में हम लोग एक गिव अवे करते हैं और उसका रिजल्ट जो होता है ना ऑन the spot मैं डिक्लेयर कर देती हूँ। तो आप भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं उस लाइव में और इस गिव अवे का पार्ट बन सकते हैं। हम आपस में मिल बैठकर थोड़ी बात कर सकते हैं। So I just hope that you guys will join me in talk and shop with Mamma Mia. तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की video. My dear friends, sari आपने देख ली है कि ये हमारी साड़ी थी। थोड़ा सा इसके बारे में बता देती हूँ कि इस साड़ी के ऊपर सिर्फ ये बॉर्डर था जो इस वक्त आप देख रहे हो, ये पल्ले वाला पार्ट है जो इस वक्त आपको इमेज में दिख रहा है। ऊपर और नीचे बॉर्डर था, बॉर्डर अच्छा खासा चौड़ा बॉर्डर था, और जब चौड़ा बॉर्डर आपको मिलता है ना तो आपके पास ना अपना क्रिएटिविटी दिखाने का मौका ज़्यादा मिल जाता है। लेकिन कुछ चीज़ें लिमिटाइज भी हो जाती हैं, और वो क्या चीज़ लिमिटेड हो जाती है कि आपके पास ऊपर और नीचे का बॉर्डर निकाल के जो कपड़ा बचता है ना वो बहुत कम होता है। अब ऐसे केस को बहुत केयरफुली आपको हैंडल करना पड़ता है। अब यहाँ पर आप देख रहे हो कि ऊपर और नीचे का जो बॉर्डर है काफ़ी चौड़ा। अभी बॉर्डर पे जो वर्क हुआ हुआ था ना वो मल्टी कलर्ड एम्ब्रॉयडरी थी चेन स्टिच में। अब ऑल ओवर कलर जो था साड़ी का बहुत ही प्यारा सा सटल सा लाइट कलर था, और जो एम्ब्रॉयडरी हुई थी वो भी मल्टी कलर थ्रेड वर्क की एम्ब्रॉयडरी थी। तो इस केस में मुझे लगा कि इसको ना मैं बहुत इजीली कन्वर्ट करवा सकती हूँ या बिल्कुल ट्रांसफॉर्म कर सकती हूँ एक ऐसे आउटफिट में जिसे मैं कैजुअली भी यूज़ कर सकती हूँ और फॉर्मली भी यूज़ कर सकती हूँ। अब आ, बात थी कि क्या इससे बनाया जाए। एक्चुअल में ये एक प्रॉब्लम वाली साड़ी थी। अब इस साड़ी में पल्ला आपने देख लिया और बाकी पूरी साड़ी में इसी तरीके का बॉर्डर था नीचे की तरफ, और साथ में थोड़ी थोड़ी हल्की हल्की एम्ब्रॉयडरी थी। अब जब आपके पास ऐसी थोड़ी थोड़ी दूर दूर भी अगर वो एम्ब्रॉयडरी थी, दूर दूर ही थी इसके अंदर एम्ब्रॉयडरी बाकी पूरी साड़ी में, और बहुत हल्के वाली थी और ऐसा नहीं था जैसा पल्ले पे जितना ब्यूटीफुल लुक आ रहा है ना वैसा ऑल, ऑल ओवर साड़ी में नीचे की तरफ उस एम्ब्रॉयडरी का लुक वैसा नहीं था। अब उस केस में आपके लिए फिर से सोचने वाली बात हो जाती है कि जब आपके नीचे बॉर्डर की तरफ भी थोड़ी एम्ब्रॉयडरी होना तो आपको उस पार्ट को नीचे की तरफ ही रखना होता है। ये चीज़ सबसे पहले आपको ध्यान में रखनी होती है। अगर आपकी से बॉर्डर होता तो बहुत ही बढ़िया होता, एम्ब्रॉयडरी नहीं होती, बॉर्डर होता तो पूरी प्लेन साड़ी आपके पास होती, आप किसी भी तरीके से स्टाइल कर सकते थे। बट इन this case आपके पास थोड़ी बहुत एम्ब्रॉयडरी भी थी वहाँ पर, तो उसके लिए भी आपको सोचना था। दूसरी चीज़, मेरी ये प्रॉब्लम वाली साड़ी थी। आप सोचेंगे कि क्या प्रॉब्लम थी। प्रॉब्लम ये थी कि ये इतने साल पुरानी साड़ी, जितनी मेरी एज है उससे एक्स्ट्रा इसकी एज थी, तो ऑफ कोर्स हम लोगों के अंदर भी जैसे इतने सालों में इतने चेंजेस आ गए, ये तो फिर एक मटेरियल है, एक साड़ी है, उसके अंदर भी टाइम के साथ साथ कुछ चीज़ें आ जाती है। हाँ, जैसे साड़ी कई कच्ची हो जाती है ना, साड़ी कच्ची नहीं हुई है, लेकिन इसके ऊपर ना छोटे छोटे स्पॉट्स आ गए थे कई जगह पर, और फ्रंट में जहाँ पर चुन्नट वाला पार्ट होता है ना, वहीं पर एक बहुत बड़ा सा स्पॉट आता था इस पे, तो बिल्कुल पहनने लायक वो साड़ी नहीं थी। जो मैं चाहती थी वो चीज़ नहीं क्रिएट हो पाई क्योंकि कपड़ा मेरा कम पड़ गया, वो वाला पार्ट मुझे निकालना पड़ गया जहाँ जहाँ स्पॉट्स थे। तो जितना मेरे पास मटेरियल बचा था उससे मैंने जो क्रिएट करवाया वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सो गाइज, ये जो है ना, ये मैंने जो इसे क्रिएट करवाया है, ये इसे आप एज अ सूट पहन सकते हो, एज अ ड्रेस पहन सकते हो और अलग-अलग तरीकों से इसे स्टाइल कर सकते हो। पहला तो मैंने बता दिया कैजुअली भी और फॉर्मली भी, दोनों तरीकों से आप इसे पहन सकते हो। तो चलिए अब मैं दिखाती हूँ कि मैंने क्या बनवाया है। जॉर्जेट वाला मटेरियल था, अब इसके ऊपर ये जो नेक बनवाया ना, यार मेरा ना फेवरेट है बोहो स्टाइल। मेरे मोस्ट ऑफ द कपड़े जो होते हैं ना बोहो स्टाइल के ही होते हैं, तो मुझे ना इसके अंदर ना वैसा वाला थोड़ा सा लुक क्रिएट करना था। तो अभी इसका जो नेक है ना वो थोड़ा सा ना डिफरेंट दिया, ये ओवरलैपिंग नेक दिया मैंने। आ, मैं थोड़ा डीप नेक्स नहीं पहन सकती, इस वजह से ना ये यहाँ से बंद है, ये चीज़ ना ये बंद है, ये वाला पार्ट। यूजुअली इस तरीके के नेक्स जो होते हैं वो खुले होते हैं, बट क्योंकि एज I told you कि मेरे को डीप नेक्स नहीं पहने जाते तो मैंने इसको आगे से बंद कर रखा है। बट ये ओवरलैपिंग नेक है, ये देख सकते हो आप, ओवरलैप हुआ हुआ है, ये ऊपर नेक क्रिएट किया गया है बॉर्डर से, और बैक में भी इस तरीके से ये ऊपर ये ऐसे गला आया है और उसके ऊपर भी ये बॉर्डर लगा हुआ है हमारा। तो ये था हमारा अपर पार्ट जो हमने क्रिएट किया। अपर बॉडी जो थी इसका योक पार्ट यहाँ तक आया है, ये योक पार्ट यहाँ तक है। अब उसके बाद यहाँ पर मुझे एक बेल्ट वाला इल्यूजन क्रिएट करना था। बेल्ट पहननी नहीं थी, बेल्ट लगानी नहीं थी, लेकिन एक इल्यूजन क्रिएट करना था, ऐसा लुक देना था। तो वहाँ पर मैंने यूज़ किया है। अब देखिए, पहले तो अपर बॉडी को लोअर बॉडी जो बनी है ना वो गैदर्ड प्लेट से बनाई गई, एक नॉर्मल नॉर्मल जो गैदर्ड प्लेट्स होती हैं उनसे बनाई गई है, लेकिन उसके ऊपर हमने जो बॉर्डर था हमारा उसको लगा दिया है। अब बॉर्डर के ऊपर भी ना जो किनारे थे ना उनको काट के एजेस को और बहुत फाइन तरीके से इसके ऊपर लगाया गया है। ये हमने एक कटवर्क की तरह उस बॉर्डर को काट के यहाँ पे लगाया है। यहाँ से आपको शायद एम्ब्रॉयडरी जो है ना ठीक से नज़र आ रही होगी कि किस तरीके की एम्ब्रॉयडरी इस पे हुई हुई थी। और इस पे एज अ बेल्ट वाला लुक, मतलब फ्रंट में इसके आया है। अब जो मैं इसकी स्लीव्स बनवाना चाहती थी वो मैं नहीं बन पा पाई क्योंकि नहीं बचा उतना कपड़ा, तो एक थ्री फोर्थ स्लीव्स इसकी रखी गई हैं जिसके ऊपर अगेन बॉर्डर को इस तरीके से उल्टा करके बॉर्डर को लगाया गया, क्योंकि ये वाला जो सेमी सर्कल वाली साइड है ना ये बॉर्डर के इस तरफ थी, तो हमने इसे उल्टा करके ऊपर लगाया है। आप देख ही सकते हो सिलाई हुई है ना। और बॉर्डर का सबसे ज़्यादा ट्रिक और सबसे ज़्यादा गेम जो खेली है ना हमने बॉर्डर की खेली है। तो बॉर्डर बहुत सारा था इसके अंदर, तो उसको बहुत ही तरीके से हमने यूज़ करने की कोशिश की है, लेकिन फिर भी लग रहा है कि थोड़ा और बॉर्डर होता तो मज़ा आ जाता। But still let me tell you, इसके ना ये जो कॉर्नर्स है ना, लोअर बॉडी जो है ना, पहले ये दिखाती हूँ। ये देखिए ये लोअर बॉडी है, इस लोअर बॉडी में यहाँ पर ये जॉइंड है, इस इधर कोई चाक नहीं है, ये जॉइंड है। और बॉर्डर्स जैसे मैंने कहा काफ़ी बॉर्डर था, तो ये बॉर्डर आगे की तरफ भी लगा दिया है और उस बॉर्डर को पीछे की तरफ भी लगा दिया है। तो ये पूरा जो है ना, ये देखिए ये साइड में ना ये चीज़ क्रिएट हो गई है और बॉर्डर को उल्टा करके लगाया अगेन, ये सेमी सर्कल वाली साइड अंदर की तरफ और ये चीज़ जो सीधे वाली है दोनों आपस में ज्वाइंड हुई हैं। ये देखिए। और उसके बाद बैक से एक बार दिखा दूँ, बैक से ऊपर का नेक तो मैंने आपको दिखाई दिया था, बस वहीं पर है हमारा जो कुछ भी है। ये देखिए ये यहीं पर है। और उसके बाद लोअर बॉडी हमारी ऊपर वाला योक पार्ट और नीचे हमारा एज it is जो प्लेन है, ये देखिए। और ये तो मैंने बता दिया आपको बॉर्डर चाक पे लगे हुए हैं और ये बंद है। और इस तरीके की एम्ब्रॉयडरी थी गाइज, ये ना इस तरीके की एम्ब्रॉयडरी थी पूरी साड़ी में नीचे की तरफ। तो ये ना तो ज़्यादा हैवी में आती है ना ज़्यादा लाइट में आती है। ये ये जो बूटा है ये दूर दूर बना हुआ था ये वाला, और इसका तो कलर भी मुझे इतना ज़्यादा पसंद आता ना, इस तरह के लेमन और लाइट कलर्स वैसे बहुत अच्छे लगते हैं, लाइट न्यूड ये सब ना मेरे फेवरेट कलर्स है। मेटालिक्स, तो कौन सा कलर मेरा फेवरेट नहीं है मुझे तो ये भी नहीं समझ आता, मुझे कभी नहीं पता चलता कि किस कलर को कहूँ कि ये मेरा फेवरेट नहीं है। I just love colours यार। और कलर्स की ही गेम थी इस साड़ी में। ये साड़ी का जो मेन वो था ना प्लस पॉइंट, वो मुझे इसके ना कलरफुल एम्ब्रॉयडरी लग रही थी। तो अभी मैंने इससे बहुत ही प्यारा सा एक बोहेमियन लुक क्रिएट किया है, जो मैं कह रही हूँ कि काश थोड़ा बॉर्डर और होता तो मैं इसको नीचे की तरफ भी बॉर्डर लगाती तो कितना और ब्यूटीफुल बन जाता ये। But still it's such a lovely piece guys. अभी इसकी जो लेंथ है उसको मैंने लाइक अपनी पूरी जो ऑल ओवर मेरी लेंथ है ना उससे तकरीबन चार से पाँच इंच ऊपर रखा है। तो मैं इसे अगर चाहूँ तो ऐसे ही एज इट इज़ मैं इसे ड्रेस की तरह किसी मोजरी के साथ अगर पहन लूँ तो ड्रेस के एज अ ड्रेस मैं इसे स्टाइल कर सकती हूँ। लेकिन मैंने इसे स्टाइल किया अपने एक लेगिंग्स के साथ, इसी लेमन कलर की लेगिंग्स के साथ और मल्टी कलर ज्वेलरी के साथ। और ज्वेलरी का ये होता है कि जब आप कैजुअली पहन रहे हो तो आप ज्वेलरी को लाइट रख सकते हो, लेकिन अगर आपने इसे फॉर्मल पर्पस में या फॉर्मल पर्पस अपना सॉल्व करना है इससे, तो आप अपनी ज्वेलरी को थोड़ा बढ़ा दीजिए, हैवी कर दीजिए। और क्योंकि इसका नेक जो है ये इस तरीके का बना हुआ है तो आपको इसके साथ चोकर्स बहुत ज़बरदस्त लगेंगे। नहीं अगर आपके पास उस तरीके का कोई पीस तो आप कानों में कोई अच्छे से हैवी सी चीज़ पहन सकते हो और इसे स्टाइल कर सकते हो। जो ये नेक है इसके साथ ना you don't need any dupatta. आपके पास दुपट्टा हो तो प्लस पॉइंट है, लेकिन अगर आपके पास दुपट्टा नहीं है इस तरीके के स्टाइल के साथ तो आपको उसकी भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि इसका अपने आप में ही कंप्लीट ड्रेस वाला लुक आ जाता है। अब ये तो हुई मेरी साड़ी की बात जिसमें मेरे पास इस तरीके का मल्टी कलर बॉर्डर था, लेकिन अगर आपके पास कोई भी प्लेन साड़ी है और उसके ऊपर इस तरीके के बॉर्डर्स हैं, मल्टी कलर नहीं, जिस भी तरीके का अगर ब्रॉड बॉर्डर है, तो आप उसे इस तरीके से एक बोहो स्टाइल में स्टाइल करवा सकते हैं और वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। और थोड़ा सा ना नेक स्टाइल जब चेंज हो जाता है तो आपकी ऑल ओवर जो लुक होता है आपकी ड्रेस का वो चेंज हो जाता है। सो गाइज, कैसा लगा आपको हमारा ये रीयूज़ आइडिया? अगर पसंद आया हो तो नीचे जो लाइक का बटन है ना, बिल्कुल आप ही के लिए बना हुआ है, उसको जल्दी से दबा देना यार। और साथ ही साथ अगर आप चैनल पर नए आए हैं, पहली बार हमारे चैनल को विजिट कर रहे हैं, तो जो सब्सक्राइब का बटन है ना वो भी आप ही के लिए बना हुआ है, उसको दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। और उसके साथ साथ जो बेल आइकन है ना उसको भी प्रेस कर देना ताकि नेक्स्ट टाइम हमारे जो भी नोटिफिकेशन हो ना सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। Now it's time to say bye to you all. Take care यार, बच के रहिए ठंड से, वायरस से, हर चीज़ से बच के रहिए, अपना ख्याल रखिए, अपने फैमिली का ख्याल रखिए। और इसी तरह मिलेंगे हम दोबारा फिर एक नई वीडियो के साथ आऊँगी मैं आपके पास। तब तक के लिए take care, stay positive and keep rocking. Bye bye.